नमस्कार बहुत स्वागत है आपका फालगुर माह के कृष्ण पॉष्ट की एकादसी को बिजया एकादसी कहते हैं और इस बार बिजया एकादसी 16 फरवरी गुरुवार के दिन मनाई जाएगी एकादसी तिथी भगवान स्री हरी विश्णू को समरपित है और ऐसे में गुरुवार के दिन एकादसी तिथी पढ़ने के कारण इस दिन का महा तो बढ़ गया है सुम मुर्द क्या है देखिए फालगुन महा के कृष्ण पॉष्ण की एकादसी तिथी का प्रारंब 16 फरवरी की सुबह 5 बच कर 32 मिनट पर होगी और 17 फरवरी की सुबह 2 बच कर 49 मिनट पर समाप्त हो जाएगी उदिया दिथी के अनुसार जो बिजया एकादसी है ये बरत 16 फरवरी को ही रखा जाएगा पारंग का समय होगा 17 फरवरी की सुबह 8 बच कर 1 मिनट से सुबह 9 बच कर 13 मिनट के बीच पारंग के दिन हरीवासर समाप्त होने का समय सुबह 8 बच कर 1 मिनट है नियम क्या है बरत विधी क्या है देखिए इस दिन सुबह सुबह अस्नान करके बरत का संकल्प ले घर के मुखे दरवाजे पर बंदनवार लगाए पंच पल्लव कलस भगवान स्रीहरी की मूर्ति की अस्थापना करे धूप दीपुस्प फल तुलसी के पत्ते से स्रीहरी क पूजा करें लेकिन तुलसी का पत्ता 11 दिति के दिन नहीं तोड़ना चाहिए पहले से तोड़कर रखा है तो उसी को यूज करें या फिर पेड के नीचे जो सुखे में पत्ते गिरें हैं उसको दोकर यूज कर लें ब्रत करने के साथ ही ब्रत कथा का भी स्रवन करना चाह उसके बारे में हम आपको चलिए बाद जानते हैं बिस्तार से धनिय का महा परियोग जो जीवन के आर्थिक मुश्किनों से आपको बचाये रखता है यह धनिया आपके जीवन की समस्त परिसानियों को समाप कर सकता है चाहे वो धन की हो करजों की हो या फिर सनिदेव के दो जिवन में खुसियां बढ़ा दे धनिया का परियोग करwow की खाने में होता है हर किसी के घर में होता है क्योंकि यह धनिया मालक्षमी को आकर्सित करती है और अगर आप धनिये के चोटे से उपाए करते हैं तो जीवन के सभी सुखों को प्राप्त कर लेते हैं धन्या खाने का भी स्वात बढ़ाता है और जीवन को सुखमे बनाने में भी इसका योगदान तो होता ही है तो जीवन के तमाम परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए एक छोटा सा प्रयोग कीजिए धन्या का अगर आप धन की कमी से बहुत परेशान है तब किसी भी सुब दिनों में चाहे वो मंगलवार हो गुरुवार हो बुद्धवार हो सुक्रवार हो एक छोटा सा प्रयोक्रे आपके घर में मिट्टी का बरतन होगा नई कुस तो दीपक तो होगा अब इसमें थोरा सा धनिया रख लें इसमें एक कर रखिए और इसी कपड़े में दो दिनों के बाद निकालिए इसको यह जो धनिया है इसको आप अपने घर के मिट्टी में गमले में जहां भी मिट्टी हैं वहां बोदे जो सिक्का है उसी लाल कपड़े में बांध कर अपने धन के अस्थान पर रख लें और यह जो कभी आपका प्यार खो जाता है कभी अपना पन खो जाता है कभी अपने ही प्रयाय लगते हैं लगता है जब सब कुछ खो रहा है तब एक छोटा सा प्रयोग कीजिए और यह प्रयोग आप किसी भी दिन कर सकते हैं एक लाल रंग का कपड़ा लें छोटा सा उसमें थोड़ सधनिया बांधे हन्वान जी के चर्णों में रखते हैं हन्वान जी से प्रास्थना करें आपका खोया वह प्यार आपके खोएवे मान सम्मान आपकी खोईवी दौलत सुहरत इज़त सम्मिल जाएं कभी कभी क्या होता है देखें हम बहुत सिंपल तरीके से आपको बता रहे ह बहुत बार होता क्या है किसी ने आपका पैसा ले लिया है लेने के समय तो बहुत अच्छे होते हैं लेकिन देना नहीं चाहता है तब एक काम करें किसी भी सनिवार रविवार या मंगलवार के दिन एक छोटा सा प्रियोग कीजिएगा एक सफित कागज ले ले थोरा सा धन के साथ यह प्रियोग आप छत्पे बालकनी में कहीं भी करें जैसे कोई टोके नहीं और फिर जलावा जो चीजें हैं कहीं भी बाहर निकल के मिट्टी बिगरे में दबा दीजेगा आपका गया वह पैसा मिलने की सभावना बढ़ जाएगी कई बार घर में सुक्सांती नही जाता है और घर में खुसियां चली आती हैं यह प्रो प्रियोग बहुत सिंपल है लेकिन बहुत कारगर है इसको आज माके देखें आपको लाब जरूर होगा कभी-कभी धन बहुत खर्च हो जाता है इकता ही नहीं कभी-कभी आर्थिक इस्तिति इतनी परेसान करती है कि ल बहुत जादा आपको नहीं खिलाना है थोरा सा आप खिला दें माना जाता है ऐसा करने से आपकी आर्थिक इस्तिति अच्छी होती है लेकिन याद रखें जब गाई को आप धनिया खिलाईएगा तब गाई को छुपकर अपनी मनोकामना जरू कहिएगा यनि हलका सा टच कर लेना है अपने हाथों से खिला सके तो अति उत्तम नहीं तो कोई बात नहीं जैसे भी खिलाते हैं कभी-कभी करजे से आप बहुत परिशान हो जाते हैं लाग प्रियास के बाद भी करज उतरता ही नहीं है और इसके जो करज के आपने किसी से पैसा लिया है उसका जो इंट चुकाना होता है आप परिशान है प्रोफिट नहीं हो पा रहा है धन आ नहीं रहा क्या करेंगे तब एक छोटा सा प्रियोग करें रात में सोने के पहले अपने सी रहने थोरा सा सुखा धनिया रखकर सोईए अगले दिन उस धनियों को कहीं बेउठाईए और ले जाकर कहीं पीपल के नीचे दबा दे करजों से मुक्ति मिल जाती है याद रखिए करजों से मुक्ति पाने का यह परियोग है रात में आपको रखना है और अगर कभी कभी क्या होता है नजर दोस लग जाता है आपके घर में बच्चे हैं बड़े हैं नजर दोस किसी को भी लग सकता ह आपको लगता है किसी ने कुछ कर दिया है सब कुछ तो ठीक था है एक दम से सब कुछ गर बढ़ो गया तब ऐसे में एक छोटा सा परियोग करें थोरा सा सुखा धनिया अपने बाएं हाथ में लेकर जो बैक्ती जो बच्चे नजर दोस्ट से पुलित है उसके बाद उसके उ जनियों को आप जला भी सकते हैं कहीं बाहर की तरफ निकलके जो भी उपाई कीजिए कोई टोके नहीं इस बात का ध्यान रखिएगा कभी कभी बैवाही जीवन में खुसिया नदारद हो जाती है लगता है साथ तो हैं पर एक दूसरे को पहचान नहीं रहे एक दूसरे को लेकिन पत्री का दिमांग कहीं और है कई बार पतियों के दिमांग में कोई और छलता है अब घर में टेंसन के काम और अगर अगर भाजाए टेंसन कम हो जाएगी और सत्यान भगवान की किर्पास से घर में सुक्सानती आएगी आपका प्रेम आपको आपस मिल जाएगा कई बार सनिदेव की पिडाओं से इतने पड़िसान होते हैं सनिदेव जो नियाए के देव हैं लेकिन नौकरी रोजगार में स्थिरता भी सनिदेव देते हैं ये तो आपको पता होगा अब नौकरी रोजगार स्थिरता नहीं है रोजगार तो करते हैं धन नहीं आते पैसे ठिकते नहीं नौकरी भी बहुत अच्छा नहीं चल रहा है क्या करें तो आपको सनी देव को मनाना होगा ये धनिया हर एक रोक की दवा है आपको तो पता है पी पीपल के पेड़ के जड़ में थोड़ा समय टिक होत कर वहां पे गाड़ दें और फिर एक लोटा जल वहीं पर अरपित कर दें सनी देव के दोसों से मुक्ति मिलेगी और आपका नौकरी रोजगार भी चल पड़ेगा जिस चीछ की आपको आवसकता है वह आपको मिलने लग बहुत सिंपल उपाय है यह प्रियोग आप सनीवार की अर्ली मौनिंग कीजिएगा जैसे कोई देखे नहीं टोके नहीं कई बार होता है पैसे ही नहीं टिकते तब ऐसे में किसी भी गुरुवार के दिन थोड़ा सा सूखा धनिया मालक्षमी के चर्णों में अर्पित करें और उसको अपने तीजोरी में रख दें धनाने लगेंगे पैसे टिकने लगेंगे और आपके जीवन की जो परिसानी है ऐसी परिसानी जिसकी आपको आवसकता नहीं है लेकिन फिर भी वो परिसान कर रहा है समौत हो जाएगी तो फिलाल हम आपसे भी दा ले रहे हैं जानक सब्सकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट ग्रैंट्थरमासमाग.com गूगल सच करके आ सकते हैं वेबसाइट का लिंक आपको डिसकी सुन में मिल जाएगा इस उपाय को करके जरूर देखें जब आप दिल से कोई भी परियोग करते हैं तो इसका रिजल्ट आपको 100% मिलत सब्सकारी करते हैं